हेलो दोस्तों, STOCK MARKET STV के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। Swing Trade Opportunity के इस वीडियो में आज हम तीन Stocks के बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि उनमें कैसा मौका बन रहा है। दोस्तों, आपसे मेरा सिर्फ इतना अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।
तो आज का हमारा पहला Stock Shree Cements लिमिटेड है। ये नवासी हजार पाँच सौ अठहत्तर करोड़ की मार्केट कैप वाली एक लार्ज कैप कंपनी है। ये Stock शुक्रवार 3 मई 2024 को पच्चीस हजार सात सौ छियालीस रुपए और पचपन पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये Stock स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। Stock का बावन वीक हाई तीस हजार सात सौ सैंतीस रुपए और पचहत्तर पैसे है और बावन वीक लो बाईस हजार छह सौ पाँच रुपए और साठ पैसे है। Stock ने हाल के दिनों में तेईस हजार सात सौ अस्सी रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence पच्चीस हजार नौ सौ पंद्रह रुपए और पचपन पैसे, इसका दूसरा resistence छब्बीस हजार छह सौ तिरपन रुपए और बीस पैसे और इसका तीसरा resistence सत्ताईस हजार चार सौ तिहत्तर रुपए और पचास पैसे। अगर यह Stock अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह Stock इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये Stock इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा पच्चीस हजार तीन सौ चालीस रुपए और दस पैसे, इसका दूसरा support होगा चौबीस हजार चार सौ पैंतालीस रुपए और नब्बे पैसे और इसका तीसरा support होगा तेईस हजार सात सौ उनहत्तर रुपए और तीस पैसे। दोस्तों, यह Stock यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस Stock में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस Stock में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस Stock में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से entry बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा दूसरा Stock Fortis Healthcare limited है। ये तैंतीस हजार दो सौ चालीस करोड़ की मार्केट कैप वाली एक मिड कैप कंपनी है। ये Stock शुक्रवार 3 मई 2024 को चार सौ इक्यावन रुपए और पचानवे पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये Stock स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। Stock का बावन वीक हाई चार सौ उनहत्तर रुपए और सत्तर पैसे है और बावन वीक लो दो सौ तिरसठ रुपए और चालीस पैसे है। Stock ने हाल के दिनों में चार सौ पैंतीस रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence चार सौ सत्तावन रुपए और पैंतालीस पैसे, इसका दूसरा resistence चार सौ सत्तर रुपए और पचपन पैसे और इसका तीसरा resistence चार सौ पचासी रुपए और सत्तर पैसे।
अगर यह Stock अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह Stock इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये Stock इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा चार सौ छत्तीस रुपए और पंद्रह पैसे, इसका दूसरा support होगा चार सौ सत्रह रुपए और पैंतीस पैसे और इसका तीसरा support होगा तीन सौ अट्ठानवे रुपए और साठ पैसे। दोस्तों, यह Stock यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस Stock में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस Stock में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस Stock में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से entry बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा तीसरा stock Steel Exchange India Limited है। ये एक हजार सात सौ करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये Stock शुक्रवार तीन मई दो हज़ार चौबीस को चौदह रुपए और पचानवे पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये Stock स्ट्रॉन्ग होता हुआ भी नजर आ रहा है। Stock का बावन वीक हाई अठारह रुपए और चालीस पैसे है और बावन वीक लो सात रुपए और अस्सी पैसे है। Stock ने हाल के दिनों में तेरह रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence पंद्रह रुपए और पैंतीस पैसे, इसका दूसरा resistence सोलह रुपए और सत्तर पैसे और इसका तीसरा resistence अठारह रुपए और पैंतालीस पैसे। अगर यह Stock अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह Stock इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये Stock इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा पंद्रह रुपए और पैंतीस पैसे, इसका दूसरा support होगा बारह रुपए और पैंतीस पैसे और इसका तीसरा support होगा ग्यारह रुपए और तीस पैसे। दोस्तों, यह Stock यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस Stock में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस Stock में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस Stock में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से entry बनाया जा सकता है। दोस्तों, यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इनमें कोई बाई, सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।